बच्चों, लेखांकन के अंतर्गत हमने देखा कि किस प्रकार कोई एक व्यापारी जब अपना व्यापार करता है तो वो बहुत सारी मदों पर खर्च करता है। इसी तरह उसके बहुत सारी मदों से आय भी होती है, यानी कि हमने आय व्यय के बारे में जाना, हमने प्रत्यक्ष व्यय अप्रत्यक्ष व्यय के बारे में जाना, साथ ही हमने ये देखा कि इन आय और व्यय के साथ-साथ वो कुछ संपत्तियों को भी अर्जित करता है, यानी कि कुछ स्थायी संपत्तियों को खरीदता है और उन संपत्तियों के द्वारा फिर वो अपने व्यवसाय को आगे बढ़ाता है। जैसे वो संपत्तियों का अर्जन करता है, संपत्तियां प्राप्त करता है, उसको खरीदता है, और बिल्कुल इसी तरह वो अपने बहुत से दायित्वों का भी निर्वहन करता है। तो ये जो आय है, व्यय है, संपत्तियां हैं, ये दायित्व है, इन पर किए जाने वाले व्यय या इनसे होने वाली जो प्राप्तियां हैं वो अलग-अलग भागों में या अलग-अलग नाम से बट जाती हैं, जिन्हें हम पूंजीगत आय या व्यय और आगमगत आय या व्यय में वर्गीकृत करके इनका अध्ययन हम करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें पूंजीगत आय या व्यय की, तो यहाँ पर हमको जान लेना जरूरी होता है कि पूंजीगत क्या है। पूंजीगत का सीधा-सीधा संबंध होता है पूंजी से। पहले के अध्यायों में हमने पूंजी के बारे में काफी विस्तार से जाना, यानी कि धन का एक ऐसा भाग जो और अधिक धनार्जन के लिए कहीं विनियोग कर दिया जाता है, कहीं लगा दिया जाता है, वो भाग पूंजी कहलाता है। या फिर एक संचित धनराशि हम कहें तो कुल आय जो व्यक्ति की होती है उसमें से व्यय करने के बाद बची हुई धनराशि, बचा ली गई धनराशि या संचित की गई धनराशि पूंजी कहलाती है। पूंजी के बारे में यहाँ पर हम देखें तो वास्तव में जितने भी व्यवसाय होते हैं सबका एक महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है लाभार्जन, लाभ प्राप्त करना। और लाभ को प्राप्त करने के लिए कहीं ना कहीं उसको पूंजी की ज़रूरत पड़ती है, एकत्र की गई एक धनराशि की ज़रूरत पड़ती है जिसको वो व्यापार में लगाकर अतिरिक्त लाभ प्राप्त कर सके। वैसे तो एक व्यापारी बहुत तरह के आय और व्यय करता है, लेकिन सभी तरह के आय को व्यापार की आय मान लेना या सभी तरह के व्यय को व्यापार का व्यय मान लेना कहीं ना कहीं सही नहीं होता है।
यहाँ हम देखते हैं कि बहुत सारे व्यय ऐसे होते हैं जो एक फर्म के द्वारा किसी स्थायी संपत्ति को खरीदने पर किए जाते हैं। तो ये जो व्यय होते हैं इन मशीन, इन संपत्तियों को खरीदने पर जो किए जाते हैं, संपत्तियों का यहाँ पर अर्थ स्थायी संपत्तियों से है। स्थायी संपत्ति जैसे कि हमने पहले भी देखा था कि व्यापार में प्रयोग में लाई जाने वाले भवन, मशीनरी, भूमि, मोटर व्हीकल्स, ये सारी जो चीज़ें होती हैं, सारे जो वस्तुएँ होती हैं, ये स्थायी संपत्तियों के अंतर्गत आती हैं। अगर इन पर हम किसी प्रकार का व्यय करते हैं तो वो कोई व्यापारिक व्यय या साधारण व्यय नहीं कहलाता, बल्कि इन व्ययों को हम पूंजीगत व्यय के नाम से जानते हैं, क्योंकि स्थायी संपत्तियों पर किया गया ये जो व्यय है ये अतिरिक्त लाभ प्राप्ति के लिए, ये पूंजी निर्माण के लिए किया जा रहा है। एक भवन हमने खरीदा तो किस लिए खरीदा? ताकि वहाँ पर हम अपने व्यवसाय को स्थापित कर सकें, उस स्थापित किए गए व्यापार से कुछ धनार्जन कर सके, कुछ धन प्राप्त कर सके, लाभ प्राप्त कर सके। इसी तरह से चाहे हम मशीनों को खरीदें, फर्नीचर खरीदें, व्यापार में प्रयोग करने के लिए मोटर वाहन खरीदें, इन सब का उद्देश्य एक ही होता है कि इनके द्वारा हम व्यापार को बढ़ावा दे सकें, व्यापार का संचालन कर सकें और उनसे हम लाभ प्राप्त कर सकें। तो ये तो हमने समझने की कोशिश की कि पूंजी क्या है, किन व्ययों को हम पूंजीगत व्ययों में शामिल कर लेंगे। अगर पूंजीगत व्ययों को हम और अच्छे से समझना चाहें तो आइए हम इसकी कुछ परिभाषाओं पर एक नज़र डालें।
ऋषिकेश चक्रवर्ती के अनुसार पूंजीगत मदें व्यापार को अधिक स्थायित्व इस अर्थ में प्रदान करती हैं कि इनका प्रभाव आगामी लेखा अवधि में रहता है, परंतु आगम मदों का प्रभाव संबंधित लेखा अवधि के साथ समाप्त हो जाता है। श्री कार्टर के अनुसार पूंजीगत मदें वे हैं जिनका लाभ अनेक लेखा वर्षों में प्राप्त होता है, जबकि आगम मदें वे हैं जिनका पूर्ण लाभ संबंधित लेखा अवधि में ही प्राप्त हो जाता है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार विभिन्न विद्वानों ने पूंजीगत व्यय को परिभाषित किया है और आगमगत व्ययों और पूंजीगत व्ययों में क्या अंतर है, किस तरह से ये एक दूसरे से भिन्न है, उसके बारे में भी बताया।
पूंजीगत व्यय को और अच्छे से समझने के लिए आइए देखते हैं कि वे कौन-कौन सी मदें होती हैं जिनको हम पूंजीगत व्यय में शामिल करेंगे। सबसे पहली बात आती है कि स्थायी संपत्ति को खरीदने से संबंधित जितने भी व्यय होते हैं वो सभी पूंजीगत व्यय कहलाते हैं। जैसे कि हमने देखा कि एक व्यापार में कोई व्यापारी मशीनें खरीदता है, फर्नीचर खरीदता है, कोई भवन खरीदता है या भवन बनवाता है, भूमि खरीदता है, सामान को लाने ले जाने के लिए मोटर वाहन खरीदता है और ऐसी ही बहुत सारी स्थायी संपत्तियों का क्रय करता है। तो स्थायी संपत्तियों पर किए गए समस्त व्यय जो होते हैं, संपत्ति की लागत में वो जुड़ जाते हैं और पूंजीगत व्ययों के अंतर्गत आते हैं। हालांकि इनकी प्रकृति अलग होती है। कुछ व्यय ऐसे भी होते हैं जो हालांकि स्थायी संपत्तियों पर किए जाते हैं, लेकिन फिर भी उनको हम स्थायी संपत्तियों के संबंध में किए गए पूंजीगत व्यय नहीं मानते, बल्कि आगमगत मान लेते हैं। ऐसा क्यों होता है और कब होता है, इसको हम आगे देखेंगे। फिलहाल यहाँ पर हम जान लें कि स्थायी संपत्तियों के क्रय पर किया जाने वाला जो व्यय होता है वो पूंजीगत कहलाता है। सामान्यतः हम जिन स्थायी संपत्तियों को क्रय करते हैं उनका प्रयोग हम काफी लंबे समय तक करते हैं। एक बार हम उन पर एक बड़ी राशि खर्च कर देते हैं तो बहुत लंबे समय तक हम उनसे लाभ प्राप्त करते रहते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात इसके संबंध में हम ये कह सकते हैं कि अगर किसी स्थायी संपत्ति की कार्य क्षमता को बढ़ाने के लिए कोई व्यय किया जाता है, यानी कि कुछ उस पे एक्स्ट्रा एक्सपेंस इसलिए किया गया जिससे उस संपत्ति की कार्य क्षमता बढ़ गई। एक मशीन खरीद के लाई गई, उसकी कैपेसिटी बढ़ाने के लिए उसमें कुछ एक्स्ट्रा पार्ट ऐड कर दिए गए, तो उन एक्स्ट्रा पार्ट की जो वैल्यू होगी, उन अतिरिक्त पुर्जों का जो मूल्य होगा, वो भी मशीन की लागत में जुड़ जाएगा। क्यों जुड़ जाएगा? क्योंकि ये जो व्यय किया गया है वो मशीन की कार्य क्षमता को बढ़ाने में किया गया है। मान लीजिए कि एक व्यापारी है जो कि एक सिनेमा घर चलाता है, सिनेमा हॉल चलाता है। वहां पर पहले दर्शकों के बैठने की जो कैपेसिटी थी, जो सीट थी, वो 300 थी। भविष्य में लाभ उसको होता गया और उसने ये जो सीटों की संख्या है बढ़ाकर 350 कर दी, 50 अतिरिक्त सीटें जुड़ गई, यानी कि उस भवन की, उस सिनेमा हॉल की जो कार्य क्षमता है वो बढ़ गई। अब इन एक्स्ट्रा सीट्स को जोड़ने के लिए जो व्यय किए गए वो कार्य क्षमता बढ़ाने के लिए किए गए व्यय माने जाएंगे और उन व्ययों को पूंजीगत व्यय मान लिया जाएगा।
बिल्कुल इसी तरह से हम देखते हैं कि अगर हम किसी संपत्ति को खरीदते हैं या किसी स्थायी संपत्ति को क्रय करते हैं तो उस स्थायी संपत्ति को जहाँ से हमने जिस स्थान से क्रय किया, उस स्थान से लेकर उसको अपने व्यापारिक संस्थान तक लाने में अगर हम कोई गाड़ी भाड़ा देते हैं, फिर उस मशीन या उस संपत्ति को स्थापित करने यानी कि स्टैब्लिश करने में अगर हम कोई व्यय करते हैं तो ये दोनों व्यय भी उस स्थायी संपत्ति की लागत में जुड़ जाएँगे, इस बात का हमको ध्यान रखना है। और इसी कारण ये दोनों व्यय भी पूंजीगत व्यय कहलाएँगे। जैसे मान लीजिए दस हजार रुपए की एक मशीनरी खरीदी गई, जिसे लाने के लिए एक हजार रुपये गाड़ी भाड़ा दिया गया एवं स्थापित करने के लिए दो हजार रुपये दिए गए। तो इन जो तीन अमाउंट हमको दी गई है, तीनों ही अमाउंट को मिलाकर कुल मिला के तेरह हजार रुपये उस मशीन की लागत होगी। अगर हम इसको जनरल बेस्ड एंट्री करते हैं तो यहाँ पर हम जनरल एंट्री करेंगे machine debit to cash account और अमाउंट हम लिखेंगे टोटल थर्टीन थाउजेंड। यानी कि हम ये मान लेते हैं कि मशीन को खरीदने, उसको लाने ले जाने के व्यय और उसको स्थापित करने के व्यय, ये सभी व्यय मशीन की लागत में या किसी भी स्थायी संपत्ति की लागत में जुड़ जाते हैं। यानी कि इस तरह के जितने भी व्यय होते हैं वो पूंजीगत व्ययों के अंतर्गत आते हैं। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि अगर किसी प्रकार का कोई व्यय व्यापार के विकास या विस्तार के लिए किया जाता है तो भी वो समस्त व्यय पूंजीगत व्यय के अंतर्गत शामिल किए जाएँगे। ऐसा इसलिए क्योंकि व्यापार का विकास या विस्तार इस उद्देश्य से किया जा रहा है ताकि भविष्य में लाभ जो है वो बढ़ सके। जैसे कि हमने उदाहरण में देखा था कि अगर कोई सिनेमा हॉल है उसमें सीटों की संख्या बढ़ा दी गई, बस अगर आ, कोई ऑपरेट कर रहा है, बस का कोई बिजनेस कर रहा है तो उसमें अतिरिक्त सीटें इंक्लूड कर दी गई। अगर कोई उत्पादन से संबंधित कोई व्यापार कर रहा है तो भूमि का आकार बढ़ा दिया गया, उत्पादन का आकार बढ़ा दिया गया, उत्पादन के जो साधन है उनमें कहीं ना कहीं कुछ वृद्धि की गई। तो इस तरह के जो भी खर्च किसी व्यापार को विकास या विस्तार प्रदान करते हैं वो सब के सब पूंजीगत व्यय में शामिल कर दिए जाते हैं। इसी तरह यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि ऐसे सभी व्यय जो व्यापार में पूंजी एकत्र करने के लिए किए जाते हैं वो सबके सब व्यय पूंजीगत व्यय कहलाते हैं।
हम देखते हैं कि कोई भी व्यापारी जब व्यापार करता है तो वो केवल उसके पास जो धनराशि रहती है, केवल उसी धनराशि के द्वारा व्यापार नहीं करता, बल्कि बाहर से भी वो कुछ ऋण लेता है। बाहर वो अपने कंपनी के अंशों को, ऋण पत्रों को बेचता है। तो ये अंश और ऋण पत्र जो बाहर बेचे जाते हैं, बदले में जो राशि उनसे प्राप्त होती है, कहीं ना कहीं इसका मुख्य उद्देश्य पूंजी को एकत्र करना होता है। जैसे कि यहाँ हम देखते हैं कि एक कंपनी अपने अंशों का निर्गमन करती है, तो कंपनी के द्वारा जिन अंशों को निर्गमित करके पूंजी प्राप्त की गई है और उस पर जो व्यय किए गए हैं वो सारे पूंजीगत व्यय के अंतर्गत आते हैं। इसी प्रकार जितने भी विनियोग किए जाते हैं, जितने भी ऋण पत्र बेचे जाते हैं और इन पर जो भी व्यय किए जाते हैं वो सभी व्यय पूंजीगत व्ययों में आते हैं। तो ये कुछ उदाहरण हैं जिनके आधार पर हम अपने क्रियात्मक प्रश्नों को बहुत आसानी से हल कर सकते हैं। अगर हमने इनके कंसेप्ट को समझ लिया कि क्यों, क्या कारण है कि कोई व्यय पूंजीगत व्यय बन जाता है। अब आइए पूंजीगत व्ययों की विशेषताओं को समझें। पूंजीगत व्ययों की विशेषताओं को समझने के बाद हमको ये फाइंड आउट करना बहुत आसान हो जाएगा कि कोई व्यय पूंजीगत व्यय है या नहीं है। पूंजीगत व्यय की सबसे बड़ी विशेषता तो ये है कि ये स्थायी स्वभाव के होते हैं। हमने बार-बार देखा कि स्थायी संपत्तियों पर जो व्यय किए जाते हैं वो पूंजीगत व्यय होते हैं। स्थायी स्वभाव के यानी कि बड़ी मात्रा में व्यय किए जाते हैं और एक बार इन पर व्यय कर देने से काफ़ी लंबे समय तक हम उनसे लाभ प्राप्त करते रहते हैं। तो ये स्थायी प्रकृति के व्यय होते हैं। दूसरा हमको पहचानना है कि दीर्घकालीन उपयोगिता, जैसे कि हमने अभी बात की, स्थायी प्रकृति के होते हैं, बड़ी धनराशि इन पर व्यय की जाती है और इनकी जो उपयोगिता होती है वो काफ़ी लंबे समय तक प्राप्त होते रहती है। जैसे कोई व्यापारी अगर एक भवन खरीद लेता है तो उस भवन से वो कई सालों तक, बहुत लंबे समय तक लाभ प्राप्त करता रहेगा, वहाँ अपना उत्पादन कार्य करता रहेगा। अगर वो कोई एक मशीन खरीद लेता है तो मशीन से भी वो दीर्घकालीन लाभ प्राप्त करेगा, काफ़ी लंबे समय तक वो उस मशीन को यूज़ करेगा और उससे लाभ प्राप्त करेगा। इसी तरह से चाहे वो भूमि खरीदे, मोटर व्हीकल खरीदे, फर्नीचर खरीदे और ऐसे बहुत सारे स्थायी संपत्तियां होती हैं जिनसे वो दीर्घकाल तक यानी काफ़ी लंबे समय तक लाभ प्राप्त करता है। ठीक इसी तरह एक बात ये भी देखी जाती है कि वास्तव में पूंजीगत जो व्यय होते हैं उन पर वो जिस वस्तुओं पर किए जाते हैं वो भौतिक रूप से दृष्टिगत होती है, यानी कि उनको हम देख सकते हैं। मशीनें हैं, भूमि है, भवन है, फर्नीचर है, इनको भौतिक रूप से देखा जा सकता है। तो एक, एक हम इस तरह से भी समझ सकते हैं कि क्या जिन वस्तुओं के बारे में बात की जा रही है उन पर किया गया व्यय पूंजीगत व्यय है। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ ये भी देखने को मिलती है कि ये अनावर्तक प्रवृत्ति के होते हैं, यानी कभी-कभी किए जाते हैं, क्योंकि हमने इसके बारे में पहले ही जाना है कि इनसे अगर हम इन पर एक बार व्यय कर देते हैं तो काफी लंबे समय तक हमको इनसे लाभ प्राप्त होता रहता है, यानी कि अनावर्तक प्रवृत्ति के होते हैं, बार-बार इन पर व्यय नहीं किया जाता है। ठीक इसी तरह इनकी विशेषता ये भी है कि ये लाभार्जन क्षमता बढ़ाने वाले होते हैं। हमने देखा कि स्थायी संपत्तियों के ऊपर हम बहुत सारे तरह के व्यय करते हैं। हमने ये तो जाना कि स्थायी संपत्ति जब हम खरीदते हैं तो उसका जो क्रय मूल्य होता है वो पूंजीगत व्ययों के अंतर्गत आता है, लेकिन उसके बाद हम स्थायी संपत्तियों पर बहुत सारे तरह के व्यय करते हैं। तो ऐसे व्यय जो कार्य क्षमता को बढ़ाने के लिए किए जाते हैं, जिसे हमने सिनेमा हॉल का एक उदाहरण लिया, भूमि के विस्तार का हमने एक उदाहरण लिया, तो कार्य क्षमता बढ़ाने वाले जो व्यय होते हैं उनको हम पूंजीगत व्ययों के अंतर्गत शामिल करते हैं। एक महत्वपूर्ण विशेषता ये भी होती है कि इनको हमेशा चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में लिखा जाता है, क्योंकि स्थायी संपत्ति पर किए गए व्यय हैं। जब हम कोई स्थायी संपत्ति खरीदेंगे वो हमारी संपत्ति है, और जब हम बैलेंस शीट बनाते हैं, जब हम चिट्ठा बनाते हैं तो हम देखते हैं कि संपत्तियों को, जितनी भी स्थायी संपत्तियां होती हैं उनको हम चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में लिखते हैं। तो जाहिर सी बात है क्योंकि पूंजीगत व्यय स्थायी संपत्तियों पर किए गए व्यय हैं, तो इन पूंजीगत व्ययों का लेखा स्थायी संपत्ति के रूप में चिट्ठे के संपत्ति पक्ष की ओर किया जाता है। तो पूंजीगत व्ययों के बारे में हमने काफ़ी कुछ जाना, हमने देखा कि क्या है इसका अर्थ, कैसे हम पहचानें कि कौन-कौन से व्यय पूंजीगत व्यय हैं, और साथ ही हमने इसके विशेषताओं के बारे में जाना जिनके आधार पर हम बहुत आसानी से पूंजीगत व्ययों के बारे में अंदाजा लगा सकते हैं। अब दूसरा व्यय जो यहाँ पर आता है, जब हमने व्ययों का वर्गीकरण किया एक व्यापारिक व्यापार संचालन में, तो दूसरा व्यय हमको जो देखने को मिला वो है आगमगत व्यय, यानी कि रेवेन्यू एक्सपेंसेस। पूंजीगत व्ययों को हम विपरीत कर दें, उल्टा कर दें, अगर उस कॉन्सेप्ट को हम उल्टा करके अपना लें तो जितने भी व्यय किए जाते हैं वो सब के सब व्यय आगमगत व्ययों में शामिल हो जाते हैं।
हमने देखा कि पूंजीगत व्यय अनावर्तक प्रवृत्ति के होते हैं, बार-बार नहीं किए जाते। एक बार कर दें तो काफी लंबे समय तक लाभ प्राप्त होता है, यानी कि दीर्घकालीन होते हैं। लेकिन आगमगत व्यय वो व्यय होते हैं जो सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित होते हैं, यानी व्यापार को संचालित करने के लिए छोटे-छोटे व्ययों के रूप में बार-बार उनको व्यय करना होता है। आवर्तक प्रवृत्ति के होते हैं और अल्पकालीन होते हैं, यानी कि कुछ थोड़े से समय तक हम उससे लाभ प्राप्त करते हैं और फिर से हमको वो व्यय करना होता है। बात जब हम आगमगत व्ययों की करते हैं तो वो कौन-कौन से व्यय हैं जिनको हम आगमगत व्यय या आयगत व्यय या Revenue एक्सपेंसेस में शामिल करते हैं, आइए इस पर एक नजर डालें। तो सबसे पहली बात यहाँ पर आती है माल के क्रय करने हेतु किए गए व्यय। इस पूरी लाइन में हमको फोकस करना है माल पर। माल यानी कि वो वस्तु जिसको हम पुनः विक्रय के लिए खरीदते हैं। यहाँ पर हम डिफरेंस समझेंगे माल और स्थायी संपत्तियों में। माल जो कि पुनः विक्रय के लिए खरीदा गया है उसका रूप परिवर्तन करके उसको उपयोगी बना के हम फिर से बेच देंगे, यानी कि वो हमारा स्टॉक है। हम उसको स्थायी रूप से व्यापार में, उत्पादन में कहीं प्रयोग में नहीं लाते। दूसरा पक्ष स्थायी संपत्ति, फिक्स एसेट्स, जो अब हमारे व्यापार की पूंजी बन गई है। दोनों में काफी अंतर है, क्योंकि हमने देखा कि स्थायी संपत्ति पर किया गया व्यय पूंजीगत व्यय है, लेकिन जब हम माल को क्रय करने पर व्यय करते हैं तो क्योंकि वो हमारी स्थायी संपत्ति नहीं है, तो माल को क्रय करने पर जो भी व्यय किए जाते हैं वो सबके सब आगमगत व्ययों के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि माल सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित वस्तु है। बार-बार एक व्यापारी माल खरीदता है, बेचता है, या तो एज it is उसको बेच देता है या रूप परिवर्तित करके उपयोगी बना के बेच देता है। तो किसी भी केस में जब भी मा-, माल खरीदते हैं, माल का क्रय करते हैं, उस पर हम जो भी व्यय करते हैं वो पूरा का पूरा व्यय आगमगत व्ययों में शामिल होता है। दूसरी बात यहाँ पे हम देखते हैं विक्रय हेतु माल बनाने के व्यय। हमने देखा कि कई बार हम माल खरीद के वैसा का वैसा बेच देते हैं। एक थोक व्यापारी जो होता है वो उत्पादक से माल खरीदता है, फिर उसको फुटकर व्यापारी को वैसे का वैसा बेच देता है और फुटकर व्यापारी वैसे के वैसे उस माल को ग्राहक को पहुंचा देता है। ये तो एक सामान्य प्रक्रिया हुई। यहाँ पर एक उत्पादक से, अ, थोक व्यापारी द्वारा खरीदी गई जो वस्तु है वो माल कहलाई।
एक फुटकर व्यापारी द्वारा थोक व्यापारी से खरीदी गई जो वस्तु है वो माल कहलाई, और एक फुटकर व्यापारी ने जिस वस्तु का विक्रय ग्राहक को कर दिया वो उसके लिए माल कहलाई। लेकिन दूसरी बात आती है जब माल का रूप परिवर्तित करके बेचा जाए, यानी कि कच्चे माल को खरीदना, उसको उपयोगी बनाना और फिर उसको किसी तीसरे पक्षकार को बेच देना। जब कोई एक व्यापारी कच्चा माल खरीदता है और फिर उसको उपयोगी बनाता है तो इस पूरी प्रक्रिया में उसको बहुत सारा व्यय करना पड़ता है। एक उदाहरण के तौर पर यहाँ पर हम देखते हैं कि फर्नीचर का एक व्यापारी किसी लकड़ी वाले से लकड़ी का सामान खरीदता है, रॉ वो लकड़ी खरीदता है, फिर बहुत सारे मजदूरों के द्वारा उस लकड़ी के माध्यम से वो फर्नीचर तैयार करता है, यानी उन मजदूरों को वो मजदूरी देता है। उसके बाद इसको बेचने के लिए वो बहुत सारे विज्ञापन करता है, यानी कि विज्ञापन व्यय करता है। उसके बाद इस पूरे व्यापार को मैनेज करने के लिए, इसका प्रबंधन करने के लिए वो मैनेजर की नियुक्ति करता है, यानी कि मैनेजर को वो सैलरी देता है। इसके साथ साथ ऐसे बहुत सारे व्यय उसको करने पड़ते हैं जिससे उसका ये फर्नीचर का बिजनेस अच्छे से चल सके। तो इस पूरे व्यापार संचालन में, यानी कि कच्चे माल को निर्मित माल में परिवर्तित करने में जितने भी व्यय होते हैं वो सारे के सारे व्यय आगमगत व्ययों के अंतर्गत आ जाते हैं। ठीक इसी तरह से हम देखते हैं सामान्य व्यापार संचालन के लिए किए गए व्यय, जैसे कि अभी हमने देखा विज्ञापन के लिए कुछ व्यय करना होता है, प्रबंधकों को वेतन देना होता है, श्रमिकों को मजदूरी देनी होती है। कई बार एक व्यापारी ऋण लेकर पूरा व्यापार करता है, बदले में उसको ब्याज देना होता है। माल को बिकवाने के लिए एजेंट को कमीशन देना होता है। अगर जिस स्थान पर वो अपना व्यापार कर रहा है वो रेंट पर लिया हुआ है तो उसको रेंट पे करना होता है। और ऐसे बहुत सारे छोटे-छोटे व्यय होते हैं जो किसी व्यापार को सुचारू रूप से चलाने के लिए ज़रूरी होते हैं और आवर्तक भी होते हैं। मैनेजर को सैलरी हर महीने देनी पड़ेगी, मजदूरों को मजदूरी हर महीने देनी पड़ेगी, ब्याज का भुगतान समय-समय पर करना पड़ेगा, कमीशन जब ज़रूरत हो तो करना पड़ेगा। यानी कि ये जो आवर्तक प्रवृत्ति के जितने व्यय हैं वो सबके सब व्यय आगमगत व्ययों में शामिल कर दिए जाते हैं।
अब एक महत्वपूर्ण बात, हमने स्थायी संपत्तियों के बारे में जाना कि स्थायी संपत्तियाँ व्यापार की पूंजी होती हैं और इन स्थायी संपत्तियों पर किए गए समस्त व्यय पूंजीगत व्ययों में शामिल होते हैं। लेकिन वहाँ पर भी हमने देखा था कि हमेशा स्थायी संपत्तियों पर किए गए सारे के सारे व्यय पूंजीगत व्यय हैं, ऐसा जरूरी नहीं है। आइए देखते हैं कि स्थायी संपत्तियों के संबंध में किए गए ऐसे कौन से व्यय हैं जो पूंजीगत न होकर आगमगत व्यय होते हैं। तो अगर स्थायी संपत्तियों की कार्य क्षमता को बनाए रखने के लिए कोई व्यय किया जाता है, उसकी टूट-फूट मरम्मत पर व्यय किया जाता है, टूट-फूट या मरम्मत पर इसलिए व्यय किया जाता है ताकि उसकी कार्यक्षमता बनी रहे, मशीनें जो है वो ठीक-ठाक चल सके, भवन जो है वो ठीक-ठाक रह सके, लंबे समय तक उससे लाभ मिलता रहे। इस तरह के जो व्यय होते हैं जो स्थायी संपत्तियों की कार्य क्षमता को बढ़ाने के लिए नहीं बल्कि बनाए रखने के लिए किए जाते हैं, वो सारे व्यय आगमगत व्ययों में आते हैं। तो बहुत ये कॉन्सेप्ट हमको फॉलो नहीं करना है कि स्थायी संपत्तियों पर व्यय है मतलब जल्दी से हम उनको पूंजीगत मान लें। हमको बहुत सावधानी से ये देखना है कि स्थायी संपत्ति पर वो व्यय क्यों किए गए, क्या वो स्थायी संपत्ति की कार्यक्षमता को बढ़ा रहे हैं या फिर वो स्थायी संपत्तियों की कार्य क्षमता को बनाए रखने के लिए किए गए हैं।